क्या इस देश में कभी कोई आंगनवाडी जो महिलाएं हैं, आंगनवाडी कारे कत्री हैं, साहिकाएं हैं, आशबवुएं हैं, क्या उनका कोई दर्द समझ पाएगी कोई सरकार, कोई राज्य सरकार, या केन सरकार, उनका दर्द समझ पाएगी? कितना महत्पूर्ण उनका काम है कि बच्चे के जब गर्म में, मा के गर्म में बच्चा होता है तब से लेके मा की और बच्चे की जब बच्चा 6 वर्ष तक होता है, तब तक सारे देख भाल, लगबग मा की तरह ही ये आंगनवाडी बेहने उसकी करती है और इसके साथ साथ उसका टीका करन मा का भी बच्चे का भी सारे उसकी वजन की देख भाल उसके पोशन की देख भाल उसको सही पोशन मिला है नहीं मिला है कहीं कुपोशित तो नहीं बच्चा उसका कुपोशन है तो उसकी सारी जानकरी रखना देना कु इसकूल जाने से पहले कि जो उनकी एजूकेशन है उसका ध्यान रखना इसके साथ साथ जो एक हजार की आवादी पर एक आंगरवाडी भेन और उसके साथ में उसकी साहिका होती है वहाँ घर-घर जाकर जो महिलाएं हैं जो किशोरी बच्चियां हैं टीनेजर बच्चियां हैं उनको जीवन के बढ़ते हुए उम्र में क्या-क्या साथ धानी बरतने चीएं कैसी रखने चीएं उस सारी जानकरी देना और इस सब काम के लिए 21-21 रजिस्टर उनको हर दिन में प Allah का काम भी दिया जारा है पोली का काम ब्र है जन गालना का भी काम दिया जा रहा है बाकी जितने भी काम है वो भी अब उनके मात में मटे जारहे हैं उनसे कर क्या रहा है कोई उनके दर्द को जानने वाला उनकी पीड़ा को सुनने वाला समझने वाला और उसे दूर करने वाला कोई नहीं है कोई सरकार नहीं है चाराजी की हो चाकेंदर की कोई भी सरकार नहीं है मात्र उन्हें मिलते हैं कहीं 4000 रुपे मिल ले हैं कहीं 5000 रुपे मिल ल 28 लाख इनकी संक्या है और इतना बड़ा establishment होते हुए उनके तरफ किसी का ध्यान नहीं है क्या होता है कभी आपने सोचा है इन 4,000 रुपे में क्या होता है तीन हजार रुपे में क्या होता है आज की तारिक में जहां 55 रुपे किलु बिक रहा हो जहां आलू भी इतना महगा ब तोड़ दीजी आप, वो सबजियां रोजमर्रा की जो हैं, वो इतनी महंगी बिक रही हूं, जहाँ दालें 100 रुपे से जादे किलो के हिसाब से महंगी बिक रही हूं, जहां पर रोजगार नहीं है, वहां क्या होता है, एक धंका कपड़ा, एक जोड़ी अगर आप कपड़ा भी लेने लगें, तो वो भी 1000 रुपे में आता है, एक साड़ी अगर आप धंकी लेने लगें, तो 2000 रुपे में धंकी साड़ी आएगी नहीं, यह हालत उनकी है, कभी उनके घरों में जहां कर देखा है, कभी उनके जहां जाकर कभी किसी ने देखा है, सरकार ने, कितनी कुपोशन क्या खतम होगा आज की तारिक में 80% कुपोशन बच्चे हमारे देश में हैं कुपोशन इस बुरी हालत में हैं जिसके लिए आंगनवाडी को इस्थापना की गई आंगनवाडी की लेकिन जब आप उन्हीं की देखबाल नहीं करते तो बाकी बच्चों की क्या दे किये कोई सुन्दवाला नहीं है अभी पिछले दिनों वैसे तो कहूं अगर पिछले सालों में लगतार उन्होंने आंदोलन किये हैं लिकिन उस सब के बाब जूद भी उनका मांदे बढ़ा है नहीं गया उनकी मांग है और बिलकुल जाइस मांग है कि उन्हें 18,000 रुपे मिनिमम वेतन जो बनता है वो 18,000 रुपे उन्हें दिया जाना चाहिए 18,000 रुपे कोई बहुत बड़ी आप से सरकार से वो कोई बहुत बड़ा चीज नहीं मांग रहे हैं 18,000 एक जाइस बनता है जो मिनिमम वेज के हिसाब से है वो तो सरकार ने अब 18,000 से भी जादे कर द लगबग 24,000,000 करोड का बज़ट है और इस सारे 24,000,000 करोड के बज़ट में क्या आंगनवाडी महिलाओं के लिए सरकार के पास में क्या 10,000,000 करोड भी नहीं है अगर उत्तर प्रिदेश की बात करें उत्तर प्रिदेश में 34,000,000 आंगनवाडी महिला है और अगर सरकार के सरकार की बात छोड़के अपने ही दम पे अगर सारा सब कुछ करने लगे तो लगबग 5,000 करोड रुपे साल का सिर्फ खर्चा पड़ता है सरकार का उसे देने में क्या दिक्कत है उत्तरप्रिद्र सरकार का अभी जो बजट आया है 4,24,000 करोड रुपे का है तो उसमें उन्ह में क्या दिक्कत है उनको कहीं कोई दिक्कत नहीं है केवल नियत नहीं है मेरा सरकार के सरकार से यही कहना है कि सरकार इनकी बातों पर ध्यान दे और इससे अलग हटके मेरा आंगनवाडी बेहनों से कहना है बेहनो कोई आपका साथ दे न दे ये भानुप्रताप सिंग और प्रास्टिय जनहित संगर्ष पार्टी जो हमारी पार्टी है आपके आंदोलन में कंधे से कंधा मिला के आपके साथ लड़ेगी पूरी मांदारी से पूरी ताकत से आपके आंदोलन में हम साथ देंगे आपका और आपकी लड़ाई जब तक आपको आपका जाइस हक नहीं मि आपने बहुत लड़ाई लड़ी है, लेकिन एक बार आर पार की लड़ाई हमारे साथ कंधे से कंधा मिला कर लड़ी है, इस सरकार की आँखें जब तक नहीं खुलेंगी, क्योंकि ये तो गूंगी, बहरी, अंधी, बेरहम और बेशरम सरकार है, जब तक आप सरकों पर नहीं उतरेंगी, हमारी 28 लाग बेहने हैं, अगर लाखों की संक्या में बेहने सरकों पर निकलेंगी, तो निश्चित रुप से सरकार आपकी बात मानेगी, बिना माने, रहने ही पाएगी, सारा मीडिया, जो आचुप बेटा है, जो आपकी विशे में नहीं दिखाता, वो मीडि बना के, हम एक बार अगर सलकों पर उतरेंगे, तो निश्चित रुप से हमारी माने मानी जाएंगी, और मैं इतना तो आप से कही सकता हूं, कि अगर ये सरकार आपकी बात नहीं मानती है, क्योंकि बेरहम और बेशरम सरकार है, गुंगी बहरी जूटी सरकार है, निकमी सरक अगर ये सरकार आपकी बात नहीं मानती है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले